Current carrying wire is shown in figure. अब यहाँ से जो एक्स एक्सिस है वो बोर्ड के अंदर बाहर लिया गया है और जो जेड है वो इस टाइप से और वाई ऐसे लिया गया है। इस टाइप के question magnetic effect of current में बहुत सारे मिलेंगे। इसमें होता क्या है कि इसमें सब कुछ यार वेक्टर है। आ, इसमें स्ट्रेट वायर और कर्व वायर के कॉम्बिनेशन से क्वेश्चन बना है। तो जितने भी वायर यूज हुए हैं, चाहे वो स्ट्रेट है चाहे कर्व है, सभी का किसी पॉइंट पर अगर फील्ड निकालना है तो सभी का वेक्टर नेट मतलब वेक्टर फॉर्म में निकाल के उसका रिजल्टेंट ले लेंगे। सिंपल सी बात है यार। मतलब अगर तीन कर तीन क्वेश्चन तीन वायर है, चाहे वो स्ट्रेट है चाहे करता है, तो एक पॉइंट पे तीन वेक्टर आएगा। अगर दस वायर है तो एक पॉइंट पे दस वेक्टर आएगा। ठीक है, सबका रिजल्टेंट लेना ही कंसेप्ट है। तो कभी-कभी बहुत सारा ऐसा देखा गया neet में और jee मेंस में भी कि ऐसे क्वेश्चन को बहुत सारे बच्चे सॉल्व करने लगते हैं और उनका टाइम कंज्यूम हो जाता है। भाई टाइम बचाना ही तो एग्जाम में गेम है। ऐसे क्वेश्चन को कभी-कभी हम साइन देख के ही सॉल्व कर लेते हैं एक लाइन में फटाक से, बहुत सारा टाइम बच जाएगा। इसको सॉल्व करोगे तो पाँच मिनट लग जाएगा ऐसे। और अगर इसको साइन, साइन वाले मेथड से सॉल्व करोगे, मतलब साइन देख के ही हम बता देंगे कौन सा ऑप्शन सही है, तो ये एक लाइन में हो जाएगा। तो चलो पहले दोनों तरीके से कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन को समझते हैं। इधर से एक वायर है, देखो X axis, positive X axis से आ रहा है ऐसे, और वो बोर्ड के प्लेन में ऐसे जेड एक्सिस में मुड़ गया, फिर बाहर आ गया ऐसे कुछ। अगर ऐसा मैं देखूंगा कि साइन ये हमारा देखना इधर लिया गया है वाई एक्सिस और इधर लिया गया है जेड एक्सिस और बोर्ड के अंदर बाहर लिया गया है एक्स एक्सिस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बोर्ड के अंदर बाहर एक्स एक्सिस लिया गया तो ये एक वायर जो है वो ऐसे आया है। देखो ये वाला जो वायर है इस वाले, इस वाले का मतलब ये है कि इस तरह से सीधा आया है यहाँ और एक बोर्ड के प्लेन में ऐसे मुड़ा है और फिर बोर्ड के प्लेन से बाहर चला गया है। रियल लाइफ में विजुअलाइज कर रहे हैं, ऐसे आया है और यहाँ से ऐसे मुड़ा है और ऐसे इधर चला गया है, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। जो बोर्ड के अंदर जा रहा है उसको मैं यहाँ पे क्रॉस से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये क्रॉस वाला वायर है जो बोर्ड के अंदर है। फिर यहाँ पर यही वायर ऐसे शेप में हो गया है बोर्ड के प्लेन में, देखो, और यहाँ पर इस पॉइंट पे वो बोर्ड के अंदर बोर्ड से बाहर आ रहा करंट, तो उसको मैं डॉट रिप्रेजेंट कर देता हूँ और ऐसे कुछ। तो अब देखो वो पर अगर मैग्नेटिक फील्ड देखना हो तो ऑब्वियसली देखो वो पे अगर मैग्नेटिक फील्ड देखना है तो जो ऐसे जा रहा है उसका जो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, magnetic right hand thumb rule से, वो राइट हैंड थंब रूल से थंब बोर्ड के अंदर रखोगे और नीचे करोगे तो इस वाले वायर का जो फील्ड आएगा यहाँ पर माइनस जे कैप में आ जाएगा, सॉरी के कैप है, के कैप इधर लिया है तो माइनस के कैप आ जाएगा। और ये जो वायर है बाहर आ रहा करंट, उसका इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड देखोगे, राइट हैंड थंब रूल लगाओगे तो वो भी के कैप में ही आ जाएगा, minus K cap, whatever जो भी आएगा माइनस के कैप ही आएगा, ठीक है। और यहाँ से सेमी सर्कुलर जो बोर्ड के प्लेन में है तो ये जो बोर्ड के प्लेन में है इसका अगर मैग्नेटिक फील्ड देखोगे तो बोर्ड के अंदर जाएगा। बोर्ड के अंदर क्या है, माइनस आई कैप है, क्योंकि इस एक्सिस में एक्स एक्सिस लिया गया है। तो मतलब कुल मिला के अगर मैं रिजल्टेंट लूंगा इनका, तो रिजल्टेंट अगर वेक्टर फॉर्म में देखोगे तो माइनस के कैप और माइनस आई कैप में ही सोल्यूशन रहेगा, क्योंकि वेक्टर में दिया हुआ, मतलब इसमें से वो वाला सोल्यूशन सही होगा जिसमें माइनस आई और माइनस के लगा हो। मतलब ये देखो माइनस और माइनस मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस आई और प्लस के ये कभी सही नहीं हो सकता, माइनस आई ये कभी सही नहीं हो सकता, और ये प्लस आई है और माइनस के कभी सही नहीं हो सकता, ये माइनस आई माइनस के मतलब ये सही है। मतलब ऐसे क्वेश्चन को बिना सॉल्व किए भी कर सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन को। चलो अब एक्चुअल में अगर सॉल्व करके देखोगे तो क्या होगा वो हम लोग करके देखते हैं, ठीक है। अगर कोई वायर है, समझना एक ही फार्मूला याद रखना, पूरी मैग्नेटिक फील्ड में एक ही फार्मूला याद रखना, इसी से सारे हो जाते हैं। यहाँ ये वायर है और ये पॉइंट पी पर या इसी से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कुछ आर है, और ये वाला जो है ए एंगल थीटा वन है और ये एंगल थीटा टू है, और ये दो इंड है। ये एक इंड यहाँ से वायर स्टार्ट हुआ है और यहाँ से वायर खत्म हुआ है और इसमें करंट आई फ्लो रही। तो इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड ऑब्वियसली क्रॉस होगा, राइट हैंड थंब रूल से बोर्ड के प्लेन में देखोगे तो ये क्रॉस होगा और उसकी जो वैल्यू होती है वो होती है K I over R multiplied by sine theta one plus sine theta two. तो ये जो वैल्यू होती है ये बस मैग्नेटिक फील्ड में एक ही फार्मूला याद रखो, straight, curve, semi infinite, multiple curve, arc, circle सब हो जाएगा यार, ठीक है। तो यहाँ से <clears throat> तो यहाँ से अभी ये देखो सेमी इनफाइनाइट से आ रहा था तो और यहाँ पे आके बोर्ड के प्लेन में इनफाइनाइट से आ रहा था, बोर्ड के प्लेन में यहाँ तक आया। तो अगर मैं यहाँ पर फील्ड निकालूंगा तो ये तो सेमी इनफाइनाइट के एक एंड पर बना ना, यहाँ पे यार, यहाँ पर मैं फील्ड निकालूंगा तो ऐसे आ रहा था और यहाँ पर मुझे फील्ड चाहिए तो सेमी इनफाइनाइट वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। और यह ऑब्वियसली कॉमन सेंस की बात है, देख रहे हो कि जितना इसका होगा उतना ही इसका होगा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों में इक्वल होगा, क्योंकि ये भी इन्फिनिटी को चला गया और इसका भी डायरेक्शन नीचे है, इसका भी डायरेक्शन नीचे है, लेकिन इस आर्क वाले का अलग होगा, सेमी सर्कल का अलग होगा। तो इन दोनों का तो मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में इक्वल है, तो उन दोनों का मैं इक्वल लिख दूंगा। तो इसको मैं सेमी इनफाइनाइट के लिए कैसे यूज करता हूँ, सेमी इनफाइनाइट मतलब ये हुआ है कि ये इन्फिनिटी से वायर आ रहा है और यहाँ पर मुझे ये इस पॉइंट पे निकालना है। सेमी इन्फिनिटी का मतलब मुझे एक इस वाले पॉइंट पे निकालना, पॉइंट पी। ये जो पॉइंट पी है वो यहाँ कुछ इस लाइन पे शिफ्ट हो जाएगा, तो ये वाला, ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है और ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है वो दोनों एक दूसरे से ओवरलैप हो जाएंगे। यार इमेजिन करो ये पॉइंट यहाँ पर शिफ्ट हो जाता है, ये पॉइंट यहाँ पर शिफ्ट हो जाता है, तो ये वाला लाइन ये वाला लाइन दोनों इक्वल ओवरलैप कर जाएंगे।
ये वाला लाइन और ये वाला ओवर है क्या, तो theta two is equal to zero हो गया, और थीटा वन ये इन्फिनिटी को चला गया, तो थीटा वन अगर मिलाओगे, ये मिलाओगे इन्फिनिटी है तो थीटा वन चला जाएगा 90। तो हालांकि ये थ्योरेटिकल मतलब सबको याद है तो नहीं होगा, या कोई करवाता कोई नहीं करवाता। तो सेमी इनफाइनाइट का जो मैग्नेटिक फील्ड है एक एंड पे वो आ जाएगा के आई अपॉन आर, ये वाले ये साइन 90 और प्लस साइन 0, तो कुल मिला के मुझे साइन 91 आ गया और ये 0, मतलब ये आ जाएगा हमारा mu naught I, two mu naught I, mu naught I four pi और R. This is the magnetic field due to semi infinite wire, बराबर है सबको। तो ये सेमी इनफाइनाइट वायर का इतना। अब इस, इसको लगा दो इन दोनों वायर का, मान, मान लेता हूं मैं यहाँ पे mu naught I four pi R, तो यहाँ पर अगर मैं कंसीडर करूं इस वाले पे तो इसका मैग्नेटिक फील्ड बी वन है, इस सर्कल का मैग्नेटिक फील्ड हाफ सर्कल का मैं बी टू और इसका मैं बी थ्री मान लेता हूं। तो ऑब्वियसली देख रहे हो बी वन बराबर है बी टू, ये वाला चीज, और इसकी जो वैल्यू है वेक्टर में अगर देखोगे बी वन और बी टू आपस में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में दोनों में बराबर है, तो इनकी डाई म्यू नॉट आई और फोर पाई और डी, ये वाली डिस्टेंस कितनी है यार, ये तो रेडियस के इक्वल है और इसकी डायरेक्शन नीचे है, तो ये आ जाएगा माइनस के कैप, इक्वेशन नंबर फर्स्ट इन दोनों वाले। अब रही बात सर्कल का, तो सेमी सर्कल का कितना होगा, जब ये सर्कल बनेगा तो ये पूरा एंगल टू पाई हो जाएगा, पूरा एंगल टू पाई हो जाएगा, तो magnetic field mu equal to K I R और मल्टीप्लाइड बाई टू पाई, और सेमी सर्कल है तो टू से डिवाइड कर दें, पूरे सर्कल का टू पाई होगा, सेमी सर्कल का आधा होगा, तो ऐसे म्यू नॉट तो ये आ जाएगा म्यू नॉट फोर पाई और आई और डिवाइडेड बाई आर और ये मल्टीप्लाइड बाई पाई, तो पाई ने पाई को ख़त्म कर दिया, मतलब ये आ जाएगा mu naught I divided by four R. वैसे डायरेक्ट तुम्हें याद है तभी भी कर सकते हो, पर मेरे हिसाब से एक ही फार्मूला याद रखो, सब कुछ हो जाता है इससे, ठीक है। चलो <clears throat> यहाँ से सेमी सर्कल का अगर लिखूं मैं तो बी थ्री की जो वैल्यू आ जाएगी मैग्नेटिक फील्ड, नहीं ये बी थ्री होगा, ये बी टू की जो वैल्यू आ जाएगी इस वाले की बी टू की वैल्यू, वो तो बोर्ड के अंदर जा रहा है यार, और बोर्ड के अंदर क्या है माइनस आई कैप है, एक्स एक्स ही ले लिया गया है, कोई बात नहीं ले सकते हैं इसको, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। तो म्यू नॉट आई और ये four R radius, mu naught I four R radius और माइनस आई कैप। अब नेट फील्ड क्वेश्चन क्या करता है, कैसे करते हैं नेट फील्ड जो है इन सभी का वेक्टर सम, मतलब B one plus B two plus B three, इन सभी का वेक्टर रिजल्टेंट अगर मैं कैलकुलेट करूं तो मेरे पास जो निकल के आएगा बी वन और बी थ्री आपस में इक्वल है, तो इसको two times minus K I आर लिख देता हूँ, पाई के फॉर्म में लिखते हैं इसको, तो ये minus two mu naught I four pi R और के कैप और माइनस ये, ये वाला इसमें जोड़ोगे तो म्यू नॉट आई और फोर आर और मल्टीप्लाई कर दो आई कैप से, तो फाइनली इसको रिजल्टेंट ले लोगे तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा mu naught I four R common आ जाएगा, माइनस भी कॉमन ले लो तो प्लस बचेगा, plus two K cap upon pi और प्लस यहाँ से म्यू नॉट आई और फोर आई कॉमन हो गया तो आई बचा। तो फाइनली अगर पाई भी इधर कॉमन ले लेते हो तो माइनस साइन इधर आ जाएगा और ये आ जाएगा mu naught I four pi R और टू के कैप और प्लस पाई आई कैप। तो दिस मेथड इज ऑब्वियसली इस क्वेश्चन के लिए, खास करके इस क्वेश्चन के लिए वेक्टर फॉर्म में लेंदी तो है, मतलब ए ऑप्शन मैच कर रहा है, तो जो फर्स्ट ऑप्शन है, आ, हाँ mu naught I four pi R, देखो mu naught I four pi R pi I plus two K, मतलब देखो यहाँ से आया होगा पाई आई प्लस टू के, मतलब फर्स्ट ऑप्शन इसका सही है। तो जो पहला वाला अप्रोच था स्पेशली इस क्वेश्चन के लिए, और देखा गया कि इसे बहुत सारे क्वेश्चन हो जाते हैं यार, ऑप्शन कम से कम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट तो हो ही जाएगा। तो पहला वाला जो अप्रोच था वो एक्सलेंट था। चलो। <clears throat>